22 साल पहले मनिपूर जल रहा था, तब के प्रधान मंत्री श्री अटल बिहारी वाचपाई थे, विधान सवा जलाया गया, स्पीकर का बंगला जलाया गया, मरिपूर में शांती वापस नहीं आई, 40 दिन हो गए हैं, प्रधान मंत्री ने अपनी चुपी नहीं तोड़ी, कोई संदेशा नहीं, ठीक 22 साल पहले मनिपूर जल रहा था, अगबारों के हेडलाइन, अगर आप देखेंगे, 19 तारीक के, आपको खबर मिलेगी, इमफाल जल रहा था, विधान सवा जलाया गया, स्पीकर का बंगला जलाया गया, चीफ मिनिस्टर सेक्रिटेरियट जलाया गया, और करीब तीन, साड़े तीन महिने के लिए ब्लॉकेड रहा, 18 जून 2001, पहली बार मनिपूर जला, तब के प्रधान मंत्री, श्री अटल बिहारी वाचपाई थे, सभी पार्टियों ने मांग की, प्रधान मंत्री जी से, कि हम आप से मिलना चाहते हैं, 24 जून 2001, मैं पढ़कर सुनाओंगा, यह P.I.B. का रिलीज है, अब तक P.I.B. ने इसको निकाला नहीं है, अपने वेबसाइट से, आप भी जा सकते हैं, यह P.I.B. है, 24 जून 2001, हेड्लाइन है, और पार्टी डेलीगेशन फ्रम मनिपूर मीट्स प्राइम मिनिस्टर, 18 जून को मनिपूर जल रहा है, 6 दिन बाद, सर्वद अलिय प्रधिनली मंदल प्रधान मंत्री से मिलता है, छे दिन बाद, और यह प्रधान मंत्री कारियाले से क्या रिलीज आता है, मैं आपको पड़ूंगा, और पार्टी डेलीगेशन फ्रम मनिपूर, प्राइम मिनिस्टर, श्री अटल बिहारी वाचपाई, यह तुड़े, करने की 24 जून 2001, प्राइम मिनिस्टर पोने क्या रिलीज कृत अचिछ व्रूंगा, दो रहा हूंगा the Prime Minister gave them a patient hearing the Prime Minister referred to the unanimous decision taken at their meeting with the Home Minister Shri L.K. Advani yesterday 23 June 2001 that various aspects arising out of the ceasefire will be reviewed यह ceasefire नागाओं के साथ था और यह जो हिंसा के रटना हुए थे यह नागा सीसफाय समझवता से लेकर हुआ था He reiterated the Union Government's assurance that the territorial integrity of Manipur will be preserved Another meeting with the leaders from Manipur would be held on the 8th of July 2001 by when the Home Minister would have returned from his tour अद्वानी जी बाहर जा रहे थे देश के बाहर आज जुलाई को उनोंने फिर से इस डेलिगेशन से भुला काती है The Prime Minister has appealed to the people of Manipur Prime Minister has appealed to the people of Manipur to maintain calm and help the administration in restoring normalcy in the state They should not give any credence to rumors इस ये प्रधान मंत्री कार्यालाई के ओर से एक रिलीज था जो आज भी पी आई भी आर्काइव में आपको मिलेगा ये है चोबीस जून दो हजार एक हिंसा होता रहा तंगे होते रहे मरीपूर में शांती वापस नहीं आई आठ जुलाई दो हजार एक और ये भी पी आई बी के आर्काइव से है कुछ कभी कभी फाइदा होता है विपक्ष की पार्टियों को आठ जुलाई दो हजार एक को प्राइम मिनिस्टर्स अपील टो पीपल ऑफ मानिपूर ये प्रेस रिलीज नहीं है ये प्रधान मंत्री का अपील है मानिपूर की जनता को मैं पढ़कर सुनाओंगा ये खुद प्रधान मंत्री का अपील है प्रधान मंत्री कहते हैं आठ जुलाई दो हजार एक को MPs and MNAs from all political parties from मनिपूर called on the Prime Minister श्री अटल बियारी वाजपाई here today यानि की प्रधान मंत्री इकीस चौबीस जुन को मिलते हैं सर्वत अली अप्रधान मंदल से और आठ जुलाई को दूसरी बार में दो बार बोलाकात होती है प्रधान मंत्री की following is the text of the Prime Minister's appeal ये मेरा शब्द नहीं है प्रधान मंत्री का शब्द है ततकाली प्रधान मंत्री का शब्द है following is the text of the Prime Minister's appeal on the occasion I, Kadhan Mantri, I express the people, grief of the people of the country and my personal grief at the loss of precious innocent lives in Manipur 15 लोग मारे गए थे 18 जून को, 15 लोग as someone who is fully conscious of their sentiments, emotions, problems and grievances I appeal to the people of Manipur to maintain peace and calm it shall be the endeavor of my government to ascertain and understand the viewpoint of the people and redress them to the best of our ability through a process of democratic dialogue I have already assured, I have already publicly assured the people of Manipur and I once again reiterate that the territorial integrity of Manipur shall be maintained Tappadhan Mantri कहते है I will take the first opportunity to be with you in Manipur Shri Swami, yo MOS, has already interacted with you and brought your problems and grievances to my notice I also invite various leaders of Manipur to come to Delhi and meet me personally so that your problems could be discussed in a free and frank manner In the meantime, we shall review the ceasefire agreement, Naga ceasefire agreement, including the words without territorial limits presently incorporated in the agreement so as to ensure that all doubts about preserving integrity of Manipur and other states of the Northeast are removed. I once again appeal to you to remain calm and help the administration restore normalcy in the state to create a congealian environment for progress and development in Manipur. तो साथियों प्रधानमंत्री अटल भियारी वाजपाई जी दो बार बिलते हैं. प्रधानमंत्री अटल भियारी वाजपाई अपील करते हैं. 2001 में. और आज हम यहां बैठे हुए हैं. तस पार्टियों के अध्यक्ष बैठे हुए हैं. चालिस दिन हो गए हैं. प्रधानमंत्री ने अपनी चुपी नहीं तोड़ी हैं. कोई बयार नहीं, कोई अपील नहीं, कोई संदेशा नहीं. और यह तीन दिन से यहां इंतजार कर रहे हैं. और अभी भी उम्मीद करते हैं, कि 20 तारीक के पहले, उसके बाद में प्रधानमंत्री अमरीका विजिट में व्यस्त हो जाएंगे, और एजिप्ट भी जाना है. 20 तारीक के पहले इनको एक मौका मिलेगा. स्सक्राइब करते हैं